स्वागत आप सभी का दोस्तों मेरे चैनल प्रोग्रामिंग विट विदिन में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो लोग गूगल मीट को यूज कर रहे हैं ऑनलाइन क्लासेस के लिए यहां ऑनलाइन मीटिंग के लिए वो गूगल मीट के अंदर अगर चाहते हैं कि वो अपने पार्टिसिपेंट्स की अटेंडन्स ले सकें मीटिंग खतम होने के बाद यह क्लास खतम होने के बाद तो इस चीज से रिलेटेट्स मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया हुआ है, एक से ज़्याधा वीडियो बनाया हुआ है, मैंने 2 या 3 प्लागइंस के बारे में पहले भी मेरे चैनल को बताया हुआ है आज वापस से इस topic को बताने का reason यह है कि Google ने हाले में Google Meet के interface में बहुत सारे changes करे हैं बहुत सारे changes में एक तो Google Meet का पूरा interface change हो गया है दूसरा Google Meet के अंदर कुछ नए options दिये गए हैं बट वो जो options हैं वो कुछ ही accounts के ओपर available हैं ठीक है इसके बारे में भी Google ने बताया हुआ है कि यह जो नए options हैं किनके अकाउंट में आपको देखने को मिलेंगे क्योंकि Google के कई तरह के अलग-अलग type के accounts create होते हैं जैसे हम free account यूज करते हैं कुछ account paid होते हैं, कुछ business account होते हैं कुछ non-profit organization के account होते हैं तो हर account के लिए Google ने कुछ अलग facilities दी हुई है तो Google ने अपने packages में भी change करा है feature में भी change करा है, interface में भी change करा है और कुछ नए options को भी introduce करा है तो नए option में जो सबसे ज़्यादा important और सबसे ज़्यादा interesting options है वो है poll generate करने का अगर आप online class ले रहे हैं तो आप उसका एक poll create कर सकते हैं अगर आप कोई topic पढ़ा रहे हैं अगर आप कुछ ऐसे question उनसे पूछने हैं frequently और fast कुछ आपको voting type की चीज़े करनी है अगर आपको जानना है कि सारे participants का किसी particular topic क्यों पर क्या opinion है तो आप इस polling option के थुरू उनके opinion को जान सकते हैं एक fast voting create कर सकते हैं इस poll option के दूरू तो ये एक तो poll option और दूसरा Q&A session जो हम करते हैं after the meeting उसका भी option दिया है Google Meet ने अपने नए features करते हैं क्योंकि ये दोनों option कई सारे softwares में available हैं जो की Google Meet के competitor माने जाते हैं जैसे कि हम Zoom की बात करें या Cisco WebEx की बात करें जो सबसे ज़्यादा बड़े competitor है Google Meet के Microsoft Teams भी इसी चीज में शामिल है इन सारे softwares में भी ये सारे options available हैं polling के and Q&A के तो ये सारे features Google ने भी launch करे हैं और साथी साथ उसने अपने interface में change करा और ये options ये कुछी users के लिए available हैं but interface जो Google ने change करा है वो सभी users के लिए change कर दिया है जहां पर आपको मैं दिखा सकता हूँ कि आप poll कैसे create करते हैं आपने दिखा होगा कि कई दिनों से आपको इस तरह का एक option दिखाई दे रहा होगा अपने Google Meet के अंदर इस option के उपर जब आप जाते हैं तो जो free users हैं या जिनके account में polling का option नहीं है उनको इस option को click करने का आपको दो option दिखाई देते हैं whiteboard का and recording का जिन users के account में polling और Q&A के option available है वो जब इस option को click करते हैं उनको breakout rooms का option मिलता है जो Google Meet ने भी launch करा है ठीके नए options के साथ ने so breakout rooms, polls and Q&A का आपको option मिलता है यहाँ पर आपको इस icon के अंडर पर पांच नए option मिलते हैं whiteboard का recording का जो की पहले से available है ठीके और उसके बाद यह तीन नए option मिलते हैं breakout rooms polls and Q&A पर यह कुछ ही लोगों के accounts में ही available हो रहे हैं और वो किन accounts में available हो रहे हैं वो भी मैं अभी आपको बताने वाला हूँ so आपको क्या करना है इस poll के उपर क्लिक करना है startup poll ठीके एक छोटा सा यहाँ पर इस तरह का form open होगा इस form में आपको question लिखना है options लिखने है और उसको save कर देना है और उसको आपको launch कर देना है जैसे ही आप उसे launch करेंगे तो आपके participants की screen पे यह poll दिखने लग जाएगा उनको given answer में से कोई एक particular answer select करना है और उसको vote करना है ठीके तो जैसे ही वो लोग vote करेंगे आपको अपनी screen पे दिख जागा कि कितने लोगों में किस answer को vote करा है और जब आपको लगता है कि आपका poll जो है वो complete हो चुका है तो आप उसको end कर सकते हैं ठीके इस तरह से आप poll का use कर सकते हैं अपने google meet में अब जैसा कि मैंने आपको बता रहा है कि यह जो options है यह कुछी account अविलेबल है तो पोल का option और Q&A का option और breakout room का option से इन ही accounts के ओपर अविलेबल है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते है polling in google meet is available to these google workspace edition essential business standard business plus enterprise essential enterprise standard enterprise plus enterprise plus education plus teaching and learning upgrade g suit business non-profits तो अगर आपने जब google meet को यह google से workspace purchase करा है और purchase करते समय इन किसी option का use करा है तो ही आपको poll का option मिल पाएगा ठीक है यह हो गई बात poll के option की now हम देखते हैं कि google के interface में क्या change आया है ठीक है मैं आपको वह भी दिखा जटता हूं ठीक है google meet का जो नया interface आया है इसके बारे में भी मैं आपको दिखा जटा हूं ठीक है इस तरह का कुछ नया interface आया है google meet के अंदर सारे options जो है वो नीचे की तरफ आ चुके हैं जिसमें कि आपको meeting name दिखा ही देगा mic दिखा ही देगा camera का icon दिखा ही देगा options का icon option का icon आपको दिखाई देगा raise end का icon आपको दिखाई देगा screen को share करने का option यहाँ पर आपको दिखाई देगा फिर settings का एक option आपको दिखाई देगा call end का एक option आपको दिखाई देगा वैसे ही यहाँ पर आपको number of participants chat और यह जो additional option का यह जो icon है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा तो यह सारी चीजे आपको इस तरह से मिलेंगी Google Meet के नए इंटरफेस पर जो कि मैं अभी आपको लाइफ भी दिखाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर तो आप अपने कैमरे को इस तरह से मूव भी कर सकते हैं जैसे यहाँ पर बता अब यहाँ पर क्या प्रब्लम आई है कि Google Meet ने अपना नया इंटरफेस तो लांच कर दिया है बट नए इंटरफेस के साथ में जितने भी पुराने प्लगिंस थे जो कि मैंने पुराने वीडियो दो बता हुए थे जैसे अटेंडेंस का प्लगिंग या आटो एडमिट का यह सारे प्लगिंस जो थे वो सारे प्लगिंस अब काम करना बंद कर चुक है तो कई लोगों को अटेंडेंस लेने में प्रॉब्लम आ रही है तो उसी प्रॉब्लम को रिजॉल करने के लिए मैं आज यह वीडियो बना रहा हूँ ताकि जिन लोगों को अटेंडेंस लेने म उसी दोरान मुझे एक plugin मिला attendance related तो आपको यह plugin कैसे find out करना है मैं वो आपको बता दरहूँ आपको अपने browser को open करना है और वहाँ पर आपको type करना है chrome plugins ठीक है chrome plugins को type करने के बाद आपको यह website मिलेगी इसको open करना है इस website को open करने के बाद आपको यहाँ पर search का option मिलेगा search के option के अंदर आपको लिखना है google meet attendance list google meet attendance list और इतना करके आपको enter press करना है keyboard से ठीक है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यह search की process चल रही है ठीक है जैसे यह search की process complete होती है आपको कुछ ना कुछ result मिलेगा तो आपको पुड़ा सा wait करना है तो जैसे यह search की process complete होई आपको यहाँ पर दिख रहा है google meet attendance list और आपको यहाँ पर दिख रहा है added अब यह added इसलिए दिख रहा है क्योंकि मेरे system में यह already added है आप जब इस चीज को open करेंगे आपको यहाँ पर यह added का option नहीं मिलेगा यह अपके computer के screen में आपके browser की screen पे इस तरह से आ जाएगा ठीक है इस तरह से यह आपको इस आइकन के उपर क्लिक करना है तो यहाँ पर आपको list of extensions मिल जाएंगे list of extensions में इस तरह से आपको अगर दिखाई देगा आपको इसके उपर click करना है जैसे आप click करेंगे यह इस list पे यहाँ पर show करने लग जाएगा ठीक है तो pin करना है आपको basically यह pin का option होता है यहाँ पर आपको दिखने लग जाएगा अब इतना करने के बार आपके system पे इस तरह के option दिखने लग जाएगा remove from chrome इसका मतलब क्या है कि यह plugin आपके chrome के browser पे install हो चुका है ठीक है तो आपको एक काम तो complete हो गया है कि आपने plugin को install कर लिया है आप दूसरा काम आपको क्या करके देखना है आपको एक dummy meeting create करनी है जैसे मैं यहाँ पर मेरे एक paid account से meeting create कर रहा हूँ उसके बाद में आपको free account से meeting बना के बताऊंगा तो आपको एक instant meeting start करनी है instant meeting start करने के बाद आप एक meeting अपने computer से start करें और उसी में ही अपने mobile device से किसी दूसरे account से join हो जाईए टेकि तभी आपको पता पड़ेगा कि यन प्लॉग इन वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है सो अभी मैं आपको दिखा रहा हूं यहाँ जिए मेरे प्रेजन स्क्रीन है settings है call end का option है और ये activities का option है जैसे कि मैंने आपको बताया था recording और whiteboard ठीक है यहाँ पर मेरे पास Q&A and poll का option नहीं आ रहा है ठीक है यह मेरे participant की list है ठीक है यह मेरे chat window है ठीक है तो अब मैं इस meeting मेरे दूसरे device से दूसरे account से join हो रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर मैंने एक plugin लगा रखा है जैसे मैंने ट्राय करा इस meeting में join होने की मैं यहाँ पर join हो गया हूँ दूसरे account से आपको कैसे बता पढ़ेगा यहाँ पर आपको दो इस तरह से आपने इस चीज को pin कर दिया है ठीक है तो सारी चीज़े आप यहाँ से कर सकते हैं और इस तरह से आप meeting के अंदर दिखने भी लग सकते हैं अपने participants के साथ ही और बाकी options सारे वैसे ही है जैसे आपको chain layout के अंदर पता है कि यहाँ पर आप number of participants को एक साथ देख सक perform कर सकते हैं अपने google meet के अंदर अब सबसे बड़ी बात यह है कि attendance मुझे कैसे मिलेगी तो यहाँ पर मैं मेरे एक और device के साथ join हूँ जैसा कि मैंने आपको बताया है और यहाँ पर मैंने मेरी screen को present करा है ठीक है तो present करने के बाद थोड़े दर मैं इस meeting को इसी तरीके से start कर कर रखता हूँ ठीक है यह मैंने यहाँ पर present करा हुआ है अगर यहाँ पर आप देखना चाहिए तो आपको एक यहाँ पर message आ रहा है to avoid mirroring don't share your entire screen और browser window share just a tab और different window instead ठीक है तो यहाँ पर google meet ने नया option भी आपको दिया है कि अगर आप entire screen के option को select कर आपको तीन option मिलते है share your entire screen share a tab और share a tab for a video तो अगर आप entire screen करते हैं तो इस तरह से mirroring होने लग जाती है ठीक है यह देखिए इस तरह से mirroring होने लग जाती है आपके screen की जो की पहले सिफ screen recorder softwares में होती थी ठीक है अगर आपको additional software यूज़ करते है तो screen recorder का अपने computer system पे तो इस तरह से same आपकी screen ही mirror होती ठीक है तो आपको परिशान नहीं होना है यह चीज इसलिए हो रही है क्योंकि अभी आप meet की window पर ही है इसलिए यह उस चीज को mirror कर रहा है ठीक है अगर आप कोई दूसरी window open कर देंगे तो कोई problem नहीं आएगी ठीक है आपके जितने भी participants हैं उनको आपकी screen नॉर्मल ही रही है तो हम यहां से ही क्या करेंगे इस presentation को stop करेंगे आपको यहां पर यह option देख रहा है stop presenting का मैंने इसको stop करा जैसे ही मैंने presentation को stop करा आप देख सकते हैं कि यहां पर मुझे meeting की list मिल गई है ठीक है participants के नाम participants का time ठीक है और कितनी दिर वो call में थे और उनके icons क्या थे वो और यहाँ पर एक और option मिल रहा है export these details as a CSV आप इस चीज़ को Excel के format में export भी कर सकते हैं आप यहाँ से इसको export कर सकते हैं जब आप export के पर click करेंगे तो यह जो detail है वो download हो जाएगी but problem यह है कि जैसे मैंने presenting stop करी वैसा ही मुझे यह चीज़ मिल गई तो ऐसा नहीं है कि यह मुझे presenting stop करने पर ही सिर्फ मिलेगी जब आप meeting को end करेंगे ठीक है suppose करिए मैंने यह meeting को end कर दिया है सो तब भी मुझे यह information मिलेगी यह देखिए यहाँ पर यह information मुझे मिल गई है ठीक है और आप इस information को किस तरह से देख सकते हैं suppose करिए कि information कभी आपको नहीं दिखती है जैसे ही आपने meeting end करी यहाँ यहाँ पर Google Chrome में आपको यह icon दिखाई देगा आउल का icon दिखाई देगा ठीक है इस icon के उपर click करेंगे तो इस तरह से pop-up message आएगा इसके अंदर आपको दिखेगा open meetings history जो आप इस history के उपर click करेंगे तो आपने जितनी भी meetings attend करी है उन सभी की history आपको यहाँ पर दिखाई देगी ठीक है जैसे मैंने यह 5 meeting आज के लिए attend करेंगे तो उस सारी meetings की history number of attendees मुझे दिखाई देगे और particular जिस meeting के उपर मैं click करूँगा उसकी further detail मुझे दिखाई देगी तो इस तरह से आप किसी भी meeting की detail को देख सकते है तो दोस्तो यह एक छोटा सा plugin है जो कि मैं आपको बताना चाहरा था तो मैंने इसको अभी आपको paid account से बता दिया है अब मैं आपको इसको free account से बताने की कोशिश करता हूँ ठीक है तो मैं मेरा account change कर लेता हूँ और फिर मैं meeting को start करता हूँ अब मैं मेरा पुराना interface ही दिखाई दे रहा है मेरे free वाले account पर अभी पुराना interface दिखाई दे रहा है कुछ लोगों के free account पर नया interface अपडेट हो गया है मेरा यह जो free वाला account है इस पर अभी मुझे पुराना interface ही दिखाई दे रहा है बट क्योंकि मुझे पता है कि free account पर भी जितने भी पुराने plugins थे वो चलना बंद हो चुके हैं तो आप इस plugin को free account पे भी use कर सकते हैं यही इस video में मैं आपको दिखाने वाला हूँ तो यहाँ पर meeting स्टार्ट हो गई है मैं मेरे दूसरे device से meeting में join हो जाता हूँ तो यहाँ पर मैं इस meeting के अंदर दूसरे account से join हो चुका हूँ आप जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं कि मुझे यहाँ पर दो लोग दिखाई दे रहे हैं इस meeting के अंदर अब क्योंकि यह free वाल आकाउंट है तो यहाँ पर मुझे से whiteboard का option मिल रहा है recording का option नहीं मिल रहा है क्योंकि यह free अकाउंट है अब हम screen को present कर लेते हैं screen को present भी कर लिया है पुराने तरीके से ही हो रहा है ठीक है तो यह screen present हो चुकी है थोड़ दर इस चीज़ को हम इसी तरीके से छोड़ देते हैं चैनल ही है और फिर थोड़के बाद इसको stop presenting करते हैं जैसे हमने stop presenting कर रहा आप देख सकते हैं यहाँ पर मीटिंग की detail आ गयी है ठीक है और मैं में मेटिंग को close करता हो घैक है जैसे मैं मीटिंग को close करता ओं वापस से मेटिंग की detail आ चुकी है सो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे number of meetings जो है वो increase हो गए है अभी-अभी मैंने दो meeting create करी थी जिसमें मेरे दो participants है सो वो दो meeting यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है ठीके दोस्तो यह छोटा सा plugin था जो की आपको मदद कर सकता है Google Meet पे attendance capture करने के लिए अगर आपकी meeting में number of participants बहुत ज़ादा है और आप उनकी attendance नहीं ले पा रहे हैं सो आप इस plugin का use कर सकते हैं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे like करिए, share करिए चैनल को subscribe करिए, इसे share जरूर करिए क्योंकि जिन लोगों को problem आ रही है उन लोगों की problem इस plugin से solve हो सकती है तो जितना ज़्यादा इसको share कर सकते हैं इसे share करिए, plugin का use करिए अगर आपको इस plugin को use करने के बाद भी कुछ problem आती है तो आप comment section में आके comment कर सकते हैं मैं try करूँगा आपके problem को resolve करने की आपकी queries को देखने के बाद तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए वीडियो, एक नए topic के साथ में अब तक के लिए stay safe